एक मास्क अनेक जिन्दगी अभ्यान के तहत बरूर शेत्र में बुधवार को जन जागरुकता रेली निकाली गई रेली में सभी विभागों के अधिकारी कर्मचारी मौजुद थे रेली का उद्देश लोगों को मास्क के प्रती जागरुक करना था जागरुकता रेली नगर के विभिन नमार्गों से निकाली गई जिसमें खरगों से आये जनपस CEO राजेंदर शर्मा ने बताया कि इस जागरुकता रेली का उद्देश यह है कि जनता को कोरोना के प्रती जागरुक करना और मास्क, सोचल डिस्टेंसिंग का पालन करवाना और दुकान दारों को यह समझाईज दी कि सैनिटाइजर का उप्योग अविश्य करें एवन जनपत पंचायत खरगोन के सैयोग से आज गराम पंचायत बरूर में पुलिस प्रसासन, स्वास्तुविभाग, जनपत पंचायत, गराम पंचायत, आगनवाडी, अन्य साथियों के सैयोग से सुरक्षा अभियान अंतरगात एक रेली का आयोजन किया गया, इसका उप्देश प्रतेक वेक्तिको प्रतेक घर के परिवारों को सैयोग सुरक्षा अभियान अंतरगात आउगत कराना करोना महमारी अब हमारे गरामें जहत्रों में पहुँच रही है, चुकि बरूर गरा समपंचायत के आसपास काफी गरामें छेत्र हैं और वजार हाट करने वो परूर में आते हैं, आज की रेली का उद्देश कि सभी जन जन को जागूर करना, एक परियाप्त दूरी बना के रखें, घर पर जाएं, साबुन से सेनिटाइस से हाथ साप करें, किसी भी सार्वज साजिनी स्थानों पर भीड ना इखटा करें, कोई से भी सामाजी कारिकराम, शादी, विवा, जन्मदीन या मृत्ति उप्रांच कहीं पर भी हम एक साथ भीड इकत्रित ना करें, हम अपने आपको बचाना है, हमारे परिवार को बचाना है, हमारे गाओं को बचाना है, गर जवसा मोदल, स्वाश्ट विवा, महिला बालिक का साथिकारी, तासा करते हो के दुवारा, और पुलिस स्टाप के दुवारा, आज बरोर में कोरोमा में हमारे के बढ़ते होकाप को देखते हुए, जबरुपता बेहन देवी कारिए, जिसमें लोगों को बार बार सेनिटा साथ जोना, शाबों साथ जोना, मास्क का लगाना, और अधिक साधिक जादरों प्रहने से लिए, जब तब यह है, वो काभी सरानी है, मैं हर जन समानी से यह अफिक्श्या चाहूंगा, कि वो उनकी अपिल का समान करे, एवां सुरुप्सा नियमों का बालन करे, उसके हैं, तब से सभी प्रसाशन, स्वास बाग, पुलिस बाग, सभी धेटे हुए हैं, रक्र ठर्थ हैं, सभी लोगों ने अपना आहम योगदान दिया है, और कोरोना मामारी के लिए, जो भी प्रयास की जा रहे हैं, अथब प्रयास किये हैं, और उसमें हम आगे भी प्रयास हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें